हेलो स्टूडेंट्स, आज 13 जनवरी 2019 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूं। जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, डेली सबसे पहले करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरह के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज के करंट अफेयर का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप डेली करंट अफेयर का PDF हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद Only gktutor सर्च करके वहाँ पर ज्वाइन जरूर करिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया है? कब मनाया गया है? 12 जनवरी को। Option A right answer. हर वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है भारत में। स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस के अवसर पर यह दिवस मनाया जाता है। यह दिवस जो है पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में मनाया गया था, उसके बाद से ही हर साल ये दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे स्वामी विवेकानंद का बात चल गया है तो यहाँ से एक क्वेश्चन हमेशा पूछते रहता है कि स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में कहाँ पर एक ऐतिहासिक भाषण दिया था? कहाँ पर दिया था? शिकागो में, और शिकागो अमेरिका में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक एयरलाइंस सुरक्षा और उत्पादन रेटिंग एजेंसी द्वारा 2018 के लिए जारी रेटिंग में कौन सा एयरलाइंस शीर्ष पर है, यानी पहले स्थान पर है? कौन सा airlines? Jet Airways. Option B right answer है। ठीक है, एक एयरलाइंस को श्रेणी पर एक से सात स्टार यानी सितारों तक का दर्जा दिया जाता है, जिसमें सात एक पूर्ण सेवा वाहक के लिए उच्चतम रैंकिंग है। तो जेट एयरवेज को जो है सेवन स्टार मिला है, इसलिए ये पहले स्थान पर है। अब हम यहाँ पे जेट एयरवेज के बारे में जानेंगे। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी, लेकिन इसका परिचालन शुरू हुआ उन्नीस सौ तिरानवे में। हेडक्वार्टर मुंबई में है और जेट एयरवेज के संस्थापक और वर्तमान चेयरमैन नरेश गोयल हैं, सीईओ हैं विनय दुबे। अगला क्वेश्चन है, अटल टिंकरिंग लैब हैंडबुक नई दिशाएं नए निर्माण नया भारत किसने जारी किया है? यह एक हैंडबुक है, इसे किसने जारी किया है? नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन ने इसे जारी किया है। Option A right answer. यह हैंडबुक अटल टिंकरिंग लैब के साथ देश के युवा इनोवेटर्स के अनुभवों को दर्शाता है। ठीक है, अटल इनोवेशन मिशन जो है देश में नवाचार और उद्यमिता की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार की एक प्रमुख पहल है। ठीक है, अब नीति आयोग के बारे में जान लीजिए। नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? National institution for transforming India. योजना आयोग के जगह पर इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को की गई थी।
अध्यक्ष होता है प्राइम मिनिस्टर, तो वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार। सीईओ अमिताभ कांत हैं, यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत हैं। अगला क्वेश्चन है, विदेश मंत्री सुषमा स्वराज 12 जनवरी से किस देश के दो दिवसीय दौरे पर हैं? उज्बेकिस्तान के दो दिवसीय दौरे पर हैं, 12 और 13 जनवरी को। Option D right answer. जो भी दौरे होते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सुषमा स्वराज उज्बेकिस्तान के समरकंद में पहली भारत मध्य एशिया वार्ता में भाग लेने के लिए उज्बेकिस्तान गई हुई हैं, ठीक है। उज्बेकिस्तान जो है मध्य एशिया में आता है। चलिए सबसे पहले इसका मैप देख लेते हैं। ये रहा वर्ल्ड का मैप, उज्बेकिस्तान यहाँ पर है। आप देख सकते हैं Uzbekistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan सभी पास में ही हैं। इसमें से उज्बेकिस्तान मैं रेड में जहाँ पे घेर रहा हूँ ये है उज्बेकिस्तान, ठीक है। कजाकिस्तान से इसका बॉर्डर टच करता है, बाकी और भी सब कंट्री यहाँ पे आसपास में है। उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद। यहाँ के राष्ट्रपति हैं शौकत मिर्जियोयेव, प्राइम मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला अरीपोव, मुद्रा चलती है उज्बेक सोम। अगला क्वेश्चन है, चार्ल्स कुपरमैन किस देश के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त हुए हैं? अमेरिका के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त हुए हैं Charles Kupperman. Option A right answer. America के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इनकी नियुक्ति की है। उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार को इंग्लिश में बोलेंगे डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, ठीक है। अच्छा, ये उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं यूएस के, यानी अमेरिका के। तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? जॉन बोल्टन है प्रेजेंट टाइम में यूएस के। अच्छा, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है प्रेजेंट टाइम में? अजीत डोभाल हैं, ध्यान रखिए। अमेरिका आंसर है। चलिए सबसे पहले अमेरिका का मैप देखते हैं। ये है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इसे हम लोग अमेरिका बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, थोड़े लोगों को कंफ्यूजन होता है। ये जो साइड है ये साउथ अमेरिका है और ये जो है नॉर्थ अमेरिका है। नॉर्थ अमेरिका में कनाडा, यूएसए, मेक्सिको आदि ये सभी आते हैं, ठीक है। अमेरिका की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप 45वें राष्ट्रपति हैं ये अमेरिका के। यहाँ का मुद्रा का नाम है डॉलर। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के महासचिव कौन नियुक्त हुए हैं? तो महासचिव नियुक्त हुए हैं Jaideep Govind. Option B right answer. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को इंग्लिश में बोलेंगे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, ठीक है। ये मध्य प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं और वर्तमान में ग्रामीण विकास मंत्रालय में विशेष सचिव यानी स्पेशल सेक्रेटरी और वित्तीय सलाहकार पद पर हैं। इन्हें अंबुज शर्मा की जगह नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो जयदीप गोविंद नियुक्त हुए हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के महासचिव। इससे पहले अंबुज शर्मा महासचिव थे इसके।
अब हम एनएचआरसी के बारे में जानेंगे। Full form national human rights commission. स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। प्रेजेंट टाइम में चेयरमैन है एच एल दत्तू। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? सचिव मतलब सेक्रेटरी, कौन नियुक्त हुए हैं? पी एन सुकुल नियुक्त हुए हैं। Option C right answer. P N Sukul जो हैं उन्नीस सौ बेरासी बैच के इंडियन डिफेंस अकाउंट्स सर्विस के ऑफिसर हैं। इन्हें रामाकृष्ण राव की जगह नियुक्त किया गया है, जो 28 फरवरी 2019 को रिटायर हो रहे हैं। ठीक है, तो रामाकृष्ण राव जो हैं 28 फरवरी 2019 को रिटायर होंगे, उसके बाद से ही अपना पद ग्रहण कर लेंगे पी एन सुकुल। अब हम यहाँ पे राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के बारे में जानेंगे। स्थापित कब किया गया था इसे? उन्नीस सौ बानवे को। इंग्लिश में नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज बोलते हैं। प्रेजेंट टाइम में इसके चेयरमैन हैं सैयद गैरुल हसन रिजवी। अगला क्वेश्चन है, 12 जनवरी को राष्ट्रपति ने सवर्ण आरक्षण बिल को अपनी मंजूरी दे दी। यह बिल लोकसभा तथा राज्यसभा में क्रमशः कब पारित हुआ था? कब पारित हुआ था? लोकसभा में 8 जनवरी को तथा राज्यसभा में 9 जनवरी को पारित हुआ था और 12 जनवरी को राष्ट्रपति ने भी इसकी मंजूरी दे दी है। तीनों डेट ध्यान में रखिएगा, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब हम बात करेंगे लोकसभा में जब भी पारित हुआ था कितने वोटों से पारित हुआ था, तो लोकसभा में कुल 326 वोट पड़े थे, जिसमें से इस बिल के पक्ष में 323 वोट पड़े और विपक्ष में 3 वोट पड़े। बात करें राज्यसभा में, तो राज्यसभा में कुल एक सौ बहत्तर वोट पड़े, जिसमें से एक सौ पैंसठ वोट इसके पक्ष में पड़े और 7 वोट इसके विपक्ष में पड़े। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अब एक चीज़ और जानिए, ये जो आरक्षण है जनरल कैटेगरी वालों के लिए, उसके अंतर्गत कौन-कौन आ रहे हैं? राजपूत आ रहे हैं, ब्राह्मण आ रहे हैं और मुस्लिमों की बात करें तो शेख, सैयद, मुगल, पठान इसमें आ रहे हैं। ठीक है, ये बिल जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 में संशोधित करता है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 11 जनवरी से कहां पर फिश फेस्ट 2019 का आयोजन किया जा रहा है? इसका आयोजन किया जा रहा है कोलकाता में। वेस्ट बंगाल की राजधानी है Kolkata. Option A right answer. 13 जनवरी तक इसका आयोजन किया जा रहा है। इस उत्सव का आयोजन वेस्ट बंगाल के मत्स्य विभाग द्वारा किया जा रहा है। इसका उद्देश्य मत्स्य पालन के क्षेत्र में राज्य सरकार की उपलब्धियों से जनता को अवगत कराना है। कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। अब हम वेस्ट बंगाल के बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैप देखिए, कितने राज्यों से सीमा टच करती है? 5 राज्यों से और 3 कंट्री से। राज्यों की बात करें तो उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम तथा असम। देश कौन-कौन से हैं? बांग्लादेश, भूटान तथा नेपाल, ये 3 कंट्री इसकी सीमा से टच करते हैं।
वेस्ट बंगाल का गठन हुआ था 26 जनवरी 1950 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का चौदहवां सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से चौथा सबसे बड़ा राज्य है। साक्षरता दर है यहाँ की छिहत्तर दशमलव दो छः प्रतिशत। लिंगानुपात है 950। मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, राज्यपाल हैं केसरी नाथ त्रिपाठी। लोकसभा सीट की संख्या बयालीस, राज्यसभा सीट की संख्या 16, विधानसभा सीट की संख्या दो सौ पंचानवे, जिलों की संख्या कुल तेईस है। मुख्य न्यायाधीश हैं देवाशीष कर गुप्ता। लोक नृत्य है पुरुलिया, छऊ तथा कुशन। नेशनल पार्क है Sundarban national park, Jaldapara national park, Neora valley national park, Singalila national park, Gorumara national park तथा बक्सा नेशनल पार्क सभी के सभी पश्चिम बंगाल में है। अगला क्वेश्चन है, 12 जनवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस देश के सेना प्रमुख जनरल पूर्ण चंद्र थापा को भारतीय सेना के जनरल रैंक के मानद पद से सम्मानित किया है? तो पूर्ण चंद्र थापा जो हैं किस देश के सेना प्रमुख हैं? नेपाल के सेना प्रमुख हैं। Option B right answer. सितंबर 2018 में ये नेपाल के सेना प्रमुख बने थे। ठीक है, भारत के लिए नेपाल के लंबे और मैत्रीपूर्ण सहयोग को बढ़ावा देने के लिए उनकी सैन्य प्रगति और योगदान के लिए उन्हें भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया है। ध्यान में रखिए। अब नेपाल आंसर है, नेपाल के बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैप देखते हैं। ये है नेपाल। नेपाल की सीमा भारत के कितने राज्यों के छूती है? पांच राज्यों को छूती है, जिसमें उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम है। नेपाल की राजधानी है काठमांडू। यहाँ के राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी, प्रधानमंत्री खड़ग प्रसाद ओली। मुद्रा चलती है नेपाली रूपी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जरूर डाउनलोड करिए। टेलीग्राम से जरूर जुड़ना डेली अगर PDF डाउनलोड करना चाहते हैं। चलिए कल के क्वेश्चन का आंसर बता देता हूं। पहला क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की नवीनतम विश्व रैंकिंग में कौन सा बॉक्सर पहले स्थान पर है? सही उत्तर था ऑप्शन बी मैरी कॉम इसमें पहले स्थान पर है। दूसरा क्वेश्चन था, भारत और चीन की सीमा रेखा का क्या नाम है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, मैकमोहन रेखा इसका नाम है। ठीक है, भारत और चीन की सीमा रेखा का नाम मैकमोहन रेखा है। रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान की रेखा का नाम है, सीमा रेखा का नाम है। डुरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा रेखा का नाम है। ठीक है, अब चलिए आज का क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, एक चीज कल के वीडियो में मिस्टेक हुआ था 12 जनवरी के करंट अफेयर के वीडियो में कि भारतीय संविधान के नौवीं अनुसूची में मैंने बता दिया था कि 22 भाषाओं का उल्लेख है, लेकिन वो मिस्टेक से बोल दिया था। भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। ठीक है, आठवीं अनुसूची में एडिट कर लीजिएगा सभी लोग। अब चलिए आज का क्वेश्चन है, पहला है, उनतीसवां भारतीय पेंट सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया?
दूसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दीजिए। जो लोग नए हैं, डेली, वीकली और मंथली करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम से जरूर जुड़ना।